भामाशाह का त्याग।
महाराणा प्रताप अरावली पर्वत के वनों में अपने परिवार तथा कुछ राजपूत सैनिकों के साथ दर दर भटक रहे थे, क्योंकि उस समय चित्तौड़ पर अकबर की सेना ने अधिकार कर लिया था। महाराणा प्रताप तथा उनके छोटे बच्चों को कभी कभी दो दो तीन तीन दिन तक घास की बीतों से बनी रोटी तक नसीब न होती थी। चित्तौड़ के महाराणा और सोने के पलंग पर सोने वाले उनके बच्चे भूखे प्यासे पर्वत की गुफाओं में घास पत्ते खाते और पत्थर की चट्टान पर सो रहते थे। लेकिन महाराणा प्रताप को इन कष्टों की तनिक भी चिंता न थी। उन्हें तो बस एक ही धुन थी कि चित्तौड़ की पवित्र भूमि पर कैसे अधिकार करें। महाराणा प्रताप और उनके सैनिक कुछ दिन भूखे प्यासे तो रह सकते थे, लेकिन भूखे रहकर युद्ध कैसे किया जा सकता था? भले ही उनके अंदर उत्साह और जोश बहुत अधिक था, लेकिन सेना और घोड़ों को भोजन देने के लिए, हथियारों के लिए तो धन की आवश्यकता थी, और महाराणा के पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं थी। उनके राजपूत सैनिक अपने देश के लिए मर मिटने को तैयार थे। उन्हें तनख्वाह नहीं लेना था, लेकिन बिना धन के दिल्ली के बादशाह की सेना के साथ युद्ध कैसे हो? महाराणा प्रताप को बड़ी निराशा हो रही थी। अंत में एक दिन महाराणा ने अपने प्राणों से प्यारी जन्मभूमि को छोड़कर राजस्थान से बाहर जाने का निश्चय किया। वे महारानी और बच्चों के साथ वन के मार्ग से जा रहे थे, तभी महाराणा के मंत्री भामाशाह घोड़ा दौड़ाते हुए वहाँ पहुँचे। घोड़े से उतरकर महाराणा के पैरों पर गिरकर फूट फूट कर रोने लगे। आप हम लोगों को अनाथ करके कहाँ जा रहे हैं? महाराणा प्रताप ने भामाशाह को उठाकर गले से लगा लिया और अत्यंत दुख से बोले, आज भाग्य हमारे साथ नहीं है। अब यहाँ रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए यहाँ से जा रहा हूँ। कहीं कुछ धन मिल जाए तो उससे सेना एकत्र करके फिर से चित्तौड़ का उद्धार करने वापस अवश्य लौटूँगा। आप लोग तब तक साहस से काम लें। भामाशाह ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, आप मेरी एक प्रार्थना स्वीकार कर लें। राणा प्रताप बड़े प्यार से बोले, कहो भामाशाह, क्या बात है? आज तक मैंने तुम्हारी बात कभी टाली है क्या? भामाशाह के पीछे उनके बहुत से सेवक घोड़ों पर अशरफियों के थैले लाद कर लाए थे। भामाशाह ने उन थैलों को महाराणा के सामने रखवा दिया और फिर हाथ जोड़कर बड़ी ही विनम्रता से बोले, यह सब धन आपका ही है। मैंने और मेरे पूर्वजों ने चित्तौड़ के राज दरबार की कृपा से ही इसे एकत्र किया है। आप कृपया इसे स्वीकार कर लीजिए और चित्तौड़ का उद्धार कीजिए। महाराणा प्रताप ने भामाशाह को गले से लगा लिया। उनकी आँखों से टप टप आँसू बहने लगे। वे बोले, तुम धन्य हो भामाशाह। लोग प्रताप को देश का उद्धारक कहते हैं, लेकिन इस पवित्र भूमि का उद्धार तो तुम जैसे उदार पुरुषों से ही होगा। उस धन से महाराणा प्रताप ने सेना एकत्र की और मुगल सेना पर आक्रमण किया। मुगलों के अधिकार की बहुत सी भूमि पर महाराणा ने विजय प्राप्त की और उदयपुर में अपनी राजधानी बना ली। जैसे महाराणा प्रताप की वीरता इतिहास में प्रसिद्ध है, वैसे ही भामाशाह का त्याग भी विख्यात है। ऐसे त्यागी पुरुष ही देश का गौरव बढ़ाते हैं।